हेलो मेरे प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक और अपडेट बताने के लिए मैं आपके पास जुड़ चुका हूं। मेरे साथियों, बिहार तकनीकी सेवा आयोग के अंतर्गत एक बार फिर से Form भरने की प्रक्रिया आप लोग को देखने को मिल सकता है। दोस्तों बिल्कुल रूप से देखेंगे, एकदम बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप लोग इस चीज़ को मान सकते हैं। साथियों बता दूं कि बिना Registration किए हुए को भी मौका दिए जाएंगे Form भरने का। अब इसमें जो अगर Form भरने में विलंब होता है, डेट एक्सटेंड होगा ही, तो इस चीज़ों को देखते हुए अगर बात करेगा तो Counselling में भी अब बिल्कुल रूप से विलंब होंगे। अब साथियों आप लोग को लगता होगा कि ये किस पोस्ट की बात हो रही है, तो मैं ऑफिशियल जानकारी अपडेट दूंगा और पूरी कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक बने रहे। साथियों आपको जानकारी दे दूं कि BTSC से रिलेटेड हर जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हम आपको कंप्लीट जानकारी यहाँ से दिखा देते हैं। तो साथियों हम लोग आ चुके हैं नोटिस पर और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है हाई कोर्ट का आदेश। हाई कोर्ट का आदेश आ गया है, फार्मासिस्ट छात्रों को दो हफ्ते में होगा Registration. अब फार्मासिस्ट के दो भी छात्र हैं उसको दो हफ्ते में Registration करने के लिए यहाँ पर बोले गए हैं। यहाँ पर जानकारी दिया जा रहा है, हाई कोर्ट ने फार्मासिस्ट छात्रों का Registration दो हफ्ते के भीतर करने का निर्देश बिहार फार्मेसी काउंसिल को दिया गया। हाई कोर्ट ने कहा विभाग की गलती का खामियाजा छात्रों को नहीं भुगतने दिया जा सकता है। कोर्ट ने यह भी कहा कि काउंसिल का अगर Registration करने में नाकामी रहती है तो आ, बिहार तकनीकी सेवा आयोग फार्मासिस्ट बहाली के छात्रों का आवेदन स्वीकार करे। यानी आपने देख लिया स्पष्ट रूप से अभी BTSC के अंतर्गत फार्मासिस्ट के पंद्रह सौ उनचालीस सीटों के लिए वैकेंसी निकाले गए हैं, जिसमें Bihar pharmacist nursing pharmacist council में बिहार फार्मासिस्ट काउंसिल में Registration होना जरूरी है। लेकिन आपको जानकारी दे दूं करीब पाँच हज़ार ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका Registration हुआ ही नहीं है। वो बहुत पहले आवेदन दिए थे, Registration नहीं हुआ, जिनके कारण ये लोग Form भरने में नाकाम हो रहे हैं, यहाँ पर Form नहीं भर रहे हैं। इसी कारण से ये लोग यहाँ पर करीबन तीस कैंडिडेटों ने हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और हाई कोर्ट ने यहाँ पर परमिशन दे दिए कि दो सप्ताह में बिहार फार्मासिस्ट काउंसिल या तो Registration करके दे या फिर BTSC बिना Registration का भी इन सारे कैंडिडेटों का Form भरे, Form यहाँ पर स्वीकार करे। तो यहाँ पर बिल्कुल रूप से दोस्तों यहाँ पर मौका मिल चुके हैं और बिहार तकनीकी सेवा आयोग को भी बता दिया गया है ये सारी प्रक्रिया। तो छात्रों अब आपको जानकारी मैं यहाँ से दे दूं कब आप लोग को परेशान हैरान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। BTSC बिल्कुल रूप से डेट बढ़ा देंगे और आप लोग Form अप्लाई कर पाएंगे। चूँकि दो हफ्ता के अंदर Registration वहाँ पर हो जाना थोड़ा सा मुश्किल की बातें हो सकती है। फिलहाल अब हम लोग देखेंगे कि क्या Registration देते हैं या फिर BTSC बिना Registration का Form एक्सेप्ट करते हैं। अब ऐसे भी दोस्तों देखा जाए तो बिल्कुल रूप से अगर Registration दो हफ्ते में नहीं देते तो BTSC को डेट एक्सटेंड करना ही पड़ेगा Form अप्लाई करने के लिए। इस बीच यहाँ पर स्पष्ट हो सकता है कि इन लोगों को Counselling की जो प्रक्रिया है उसमें विलंब होंगे, बाकी सारी प्रक्रिया थोड़ा सा विलंब हो सकते हैं। दोस्तों इसी तरह से कोई जानकारी अपडेट आती है तो सबसे पहले मैं आपके पास देता हूं। अगर आपको भी वीडियो अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, थोड़ा सा सपोर्ट दीजिएगा। साथियों ये आपको पेपर कटिंग मैं टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में जुड़ जाइए, वहाँ पर मैं डाल देता हूँ। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।